इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा, एक सिरप है Novidat के नाम से मार्केट में आता है, जो कि दरअसल एक एंटीबायोटिक है और उसके अंदर जो एक्टिव ड्रग शामिल है उसका नाम है ciprofloxacin. और मार्केट में ये 250 मिलीग्राम में भी आती है और 500 मिलीग्राम में भी ये suspension आता है। असल में शरबत है, पहले इसको अच्छे से शेक करेंगे उसके बाद ही जो पेशेंट है उसको दिया जाता है। लेकिन जैसे मैंने जिक्र किया, ciprofloxacin एक एंटीबायोटिक है, यानी बैक्टीरिया को मारने में मदद देता है। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस जो हैं उनको किल करने में, उनको ट्रीट करने में Novidat syrup इस्तेमाल होता है। असल में ये suspension है। पहले पहले तो मैं जिक्र करूं एक इन्फेक्शन के बारे में, उसका नाम है एक्यूट साइनोसाइटिस। साइनोसाइटिस क्या होता है कि जो हमारा चेहरा होता है उसके पीछे छोटे छोटे एयर स्पेसेस होते हैं। कभी कभी क्या होता है कि बैक्टीरिया उन एयर स्पेसेस के अंदर इन्फेक्शन फैला देता है, उसको एक्यूट साइनोसाइटिस कहते हैं। तो उसमें ये 500 मिलीग्राम का शरबत इस्तेमाल हो सकता है। कभी कभी क्या होता है, हड्डियों और जोड़ों में इन्फेक्शन फैल जाते हैं, उसको कहते हैं बोन एंड जॉइंट इन्फेक्शन। तो बोन एंड जॉइंट इन्फेक्शन में भी Novidat का शरबत इस्तेमाल होता है। कभी कभी डायरिया, बैक्टीरिया डायरिया भी करवाता है, इन्फेक्शियस डायरिया हो जाए तो इस शरबत का इस्तेमाल होता है, Novidat इस्तेमाल होती है। पेट के अंदर कभी कभी इन्फेक्शन हो जाते हैं तो पेट के इन्फेक्शन के लिए भी Novidat का शरबत इस्तेमाल हो सकता है। अच्छा, किसी को निमोनिया हो जाए, फेफड़ों के अंदर इन्फेक्शन हो जाए, सांस लेने में दुश्वारी हो, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो, तो फिर उसके लिए भी Novidat का शरबत इस्तेमाल हो सकता है। जिल्द के ऊपर इन्फेक्शंस हो जाएं, जिल्द के ऊपर के इन्फेक्शंस के लिए भी आप Novidat का शरबत इस्तेमाल कर सकते हो। पेशाब की नालियों का इन्फेक्शन यानी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, ये शरबत इस्तेमाल होता है Novidat का। यानी कि बहुत सारे इस तरह के इन्फेक्शंस हैं कि जिनमें ये शरबत इस्तेमाल होता है। अच्छा, कुछ बातें हैं जो आपको बताना ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़, अगर तो आपको एलर्जी है आप इस इन्फेक्शन, इस शरबत का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसके अलावा अगर तो आपको जोड़ों का, हड्डियों का, पट्ठों का मसला है, आपको कोई भी प्रॉब्लम है मसल्स की, आप इस शरबत का इस्तेमाल न करें। बड़ी उम्र के लोग जिनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा है वो इस शरबत का इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा शरबत पीते ही आपने धूप में नहीं फिरना कि फौरी तौर पर धूप में फिरोगे, ये फोटो सेंसिटिविटी काज करता है, एलर्जी हो जाएगी इसकी वजह से। इसके अलावा इस शरबत का असर पड़ सकता है लिवर के ऊपर भी और किडनी के ऊपर भी। तो अगर किसी को लिवर का या किडनी का मसला है तो पहले डॉक्टर के पास जाएं और उसको अपनी प्रोफाइल के बारे में बताएं कि आपको लिवर और किडनी का मसला है, ताकि आपको एक बेहतरीन ड्रग दी जा सके और आपको मजीद प्रॉब्लम से बचाया जा सके। तो यानी कि इस मेडिसिन के एडवर्स इफेक्ट्स या Side Effects या इसके वार्निंग साइंस ज़्यादा हैं, लिहाजा एहतियात कीजिए। प्रेगनेंसी में भी कभी कभी इन्फेक्शंस हो जाते हैं, लेकिन खामखा फिर ड्रग इस्तेमाल नहीं करते, गायनाकोलॉजिस्ट के पास जाके उसकी राय लेना लाजमी है और उसके मुताबिक फिर ड्रग्स का इस्तेमाल करें। इसके अलावा हमसे कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में पूछें। साथ ही गुजारिश करूंगा channel को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।